एक रिलेशनशिप में हमेशा दो लोग होने चाहिए। उस रिलेशनशिप में उन दोनों का इक्वल इन्वॉल्वमेंट होना चाहिए, फिर चाहे वो इन्वॉल्वमेंट प्रैक्टिकल हो या इमोशनल। अगर दोनों में से किसी एक का इन्वॉल्वमेंट कम है और दूसरे का ज़्यादा, तो कभी भी एक अच्छा रिलेशनशिप नहीं बन पाएगा। इसीलिए अगर आपको किसी रिलेशनशिप को बेहतर बनाना है तो सबसे पहले इस इन्वॉल्वमेंट की क्वालिटी को बेहतर कीजिए। और ऐसा भी नहीं होना चाहिए कि रिश्ता तो आप दोनों के बीच है, पर आप अक्सर किसी तीसरे को अपने बीच इन्वॉल्व करते रहते हो। इस तरह के रिलेशनशिप कभी भी मजबूत नहीं हो पाते। बॉन्डिंग, अंडरस्टैंडिंग कभी भी स्ट्रांग नहीं हो पाता। जो सेटिस्फेक्शन वाला हैप्पीनेस होता है एक रिलेशनशिप का, वो कभी नहीं मिल पाता।